तारीक परे तारीक पूरी टोलीला निर्भया दोसिंक फासी परवर्ति निर्देश पड़्जनत मुकेश कुमार, बिनाय सर्मा, अखेय सिंग वो पबन गुप्तार फासी उपरे दिल्ली पटियाला हाउसकोर्ट रोक लगाई छती राती पाहिले निर्भया दोसी जूली थांते फासी खुंतरे, किन्तो काली रव फासी तोली जाई छी, दोसींको मिली ची आउ किछी दिनार, महला, तेवा आइन गोत दिगपाई कोट नुआ तारीक धर्जा करी नहांती दोशियों की निर्भया गैंगरेप केस में जो फासी की सजा एक फरवरी के लिए निश्य थी, उस फासी की सजा पर पूरी तरह से अनन्त टाइम के लिए रोक लगा दी गई है, अब आगे की कोई तारीक नहीं दी है, फासी की तारीक नहीं दी गई आगे देथ वारंट कैंसल कर दिया गया है और जेल अथार्टी को सारा आदेश दे दिया गया है, उनसे रिसीब करा दिया गया है, कि इनकी इस आधार पर फासी की सजा नहीं होगी कोट को राय परे निर्भयां को मा कोई चंती दोसिंग को फासी खुंटरे जूलिवा को दिया जिबा नाहीं बोली, दोसिंग को ओकिला चालेंज करी छती तेवे आगो को लड़ेई जारी रहीबा, फासी को काट्जो करी करीबारे सरकार सहजो करीबे मुझे ये तकलिफ है कि उन चारों के ओकिल एपी सिंग ने मुझे चाइलेंज करके कोट में गया है आगी ये फासी अनंत काल तक नहीं होगी, तो ये कोट सुन ले, डिल्ली सरकार सुन ले, केंद्र सरकार सुन ले कि उसने का के गया है कि ये फाजी अनन्त काल के लिए डल गई तो कहीं न कहीं सरकार हमें साथ साल पहले हमारे बच्ची के साथ क्राइम हुआ था बार बार हमारे को उन मुझिर्वों को सामने सरकार जुका रहे ये खोट जुका रहा दोसी माने आतंक बादी नुहनती मामलारे एकाधिक जनकु फासी दन्डादेश हुईची समस्तनकर सबु आइन गता विकल पसमाप्त नहेबाज जाए फासी देई हेब नाही अखेर किुरेटिव खारज हुईची मुकेसर सबु आइन गता विकल पसमारी जाई छी सरकारी ओकिला कही थीले फेबुरेली एकातारी खरे फासी देई हेब के बड़ा बीना को छाड़ी अन्य तीनी जनको फासी देई हेब राष्टो पतिंको पाखरे बीना सर्मा राजक्यमा आवेदान करी छी कहीं न कहीं यह जो निरड़ा आज आया इसको लेकर के मैं खुद बहुत परिशान हो रही हूँ मैं क्लियर थी कि अगर मर्सी उनकी पेटिशन पेंडिंग है बिना सर्मा की तो एक को हैंग नहीं किया जाता बट तीन को तो किया जा सकता था क्योंकि जो डेली जेल मैनुवल वो कह रहा है कि चारों अपने राइट का एक साथ यूज करेंगे बट इस चीज में क्लियर नहीं है कि तीन चारों को एक साथ हैंग किया जाएगा या अलाग अलाग तब जब तीन के जो भी राइट्स बच्चे हुए नहीं है एक्जॉक्ट कर चुके तो उन तीन को तो एटलीस कल हैंग करने का एक्जुकीशन का जो ओडर था वो पोस्पॉन नहीं होना चाहिए था नाबाणका प्रसंगनेई पबन गुप्ता सुप्रीम कोट्रे रिव्यू पीटिसन फाइल करी थिला जहा सुप्रीम कोट्रे खारज हुई छी वीरो रिपोर्ट कलिंग टीबी